Hello friends, welcome to Navmuni school Jamnagar. आज हम पढ़ेंगे स्टैंडर्ड सेवन्थ, उसमें चैप्टर नंबर फोर्टीन, खान पान की बदलती तस्वीर। तो आज हम वसंत में खान पान की बदलती तस्वीर पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं लेसन। पिछले 10-15 वर्षों में हमारी खान पान की संस्कृति में एक बड़ा बदलाव आया है। इडली, डोसा, बड़ा सांभर, रसम अब केवल दक्षिण भारत तक सीमित नहीं है, ये उत्तर भारत में भी हर शहर में उपलब्ध है। और अब तो भारत, उत्तर भारत की ढाबा संस्कृति लगभग पूरे देश में फैल चुकी है। अब आप ही कभी, आप कभी हो, उत्तर भारतीय रोटी, दाल, साग आपको मिल ही जाएंगे। फास्ट फूड, तुरंत भोजन का चलन भी बड़े शहरों में खूब बढ़ा है। इस फास्ट फूड में बर्गर, नूडल्स जैसी कई चीज़ें शामिल है। एक ज़माने में कुछ ही लोग तक सीमित चाइनीज़ नूडल्स अब संभवतः किसी के लिए अजनबी नहीं रहे। यानी कि फ्रेंड्स के यहाँ पे पंद्रह बीस सालों में हमारे जो खान पान, जो खाने की प्रक्रिया है, उसमें पूरा बदलाव आया हुआ है कि एक जगह का खाना दूसरी जगह पर जगह पे हमें आसानी से मिल रहा है। उसमें जो उत्तर भारत में हम उत्तर में पंजाबी जो साग है, यानी पंजाबी जो खाना है वो आज हम दक्षिण तक हमें मिल रहा है। दक्षिण का खाना है वो हमें उत्तर तक मिल रहा है। यानी कि जो इडली सांभर है, डोसा है, ये सभी जो चीज़ वस्तु खाने पीने की चीज़ वस्तु है हमें जगह हर जगह पर मिलते हैं। यानी कि एक राज्य के खाने की चीज़ वस्तु हमें दूसरे राज्य में भी आसानी से मिल रही। और जो फास्ट फूड है, यानी कि तुरंत खाना है, यानी कि बर्गर है, नूडल्स है, ये सभी है वो अभी हर हर जगह पर आपको खाने को मिलते हैं। लेकिन कई सालों तक ये सिर्फ एक जगह पर लोगों पर ही सीमित था, यानी चाइनीज़ नूडल्स है वो कुछ लोग ही खाते थे। टू मिनट्स नूडल्स के पैकेट बंद रूप से तो कम से कम बच्चे बूढ़े सभी परिचित हो चुके हैं। इसी तरह नमकीन के कई स्थानीय प्रकार अभी तक भले मौजूद हो, लेकिन आलू चिप्स के कई विज्ञापित रूप तेजी से घर घर में अपनी जगह बनाते जा रहे हैं। यानी कि फ्रेंड्स टू मिनट नूडल्स जो हम टीवी में देखते हैं कि मैगी है, नूडल्स ये दो मिनट में मैगी बनाई, ये सब जो आप अपनी टीवी पर देखते होगे, हमारे घर पर भी ये पैकेट अब पहुंच गए हैं। और जो आलू की चिप्स है, यानी कि जो वेफर हम खाते हैं, जो लेस की वेफर खाते हैं, बालाजी है, ये सब जो वेफर्स है वो हमारे घर घर तक आज पहुँच गई। गुजराती ढोकला, गाठिया भी अब देश के कई हिस्सों में स्वाद लेकर खाए जाते हैं। और बंगाली मिठाइयों की केवल रस पर चर्चा ही नहीं होती, वे कई शहरों में पहले की तुलना से तुलना में अधिक उपलब्ध है। यानी स्थानीय व्यंजनों के साथ ही अब अन्य प्रदेशों के व्यंजन पकवान भी प्रायः हर क्षेत्र में मिलते हैं और मध्यम वर्गीय जीवन में भोजन विविधता अपनी जगह बना चुकी है। यानी कि फ्रेंड्स अभी क्या है, गुजरात में जो ढोकला गाठिया है वो सिर्फ गुजरात में ही नहीं मिलता, लेकिन गुजरात के अलावा पूरे देश में हमें खाने को मिलता है। बंगाली मिठाई जो फिर पहले हम सिर्फ नाम ही सुनते थे, रसगुल्ले ये सब, लेकिन वो बंगाली मिठाई अब हमारे घर तक पहुंच चुकी है। यानी कि एक राज्य का पकवान दूसरे राज्य में, दूसरे राज्य का पकवान तीसरे राज्य में, यानी कि हर राज्य में अलग अलग पकवान मिलते आ रहे हैं। और भोजन में जो मध्यम वर्गीय जीवन है, यानी कि जो मिडिल क्लास लोग हैं, उसके भोजन में भी अभी विविधता आ चुकी है।
कुछ चीज़ें और भी हुई है। मसलन अंग्रेजी राज तक जो ब्रेड केवल साहबी ठिकानों तक सीमित थी, वह कस्बों तक पहुँच चुकी है और नाश्ते के रूप में लाखों करोड़ों भारतीय घरों में सेंकी तली जा रही है। खान पान की इस बदली हुई संस्कृति के सबसे अधिक प्रभावित नई पीढ़ी हुई है, जो पहले के स्थानीय व्यंजनों के बारे में बहुत कम जानती है, पर कई नए व्यंजनों के बारे में कुछ बहुत कुछ जानती है। स्थानीय व्यंजन में भी तो अब घटकर कुछ ही चीज़ों तक सीमित रह गई है। बम्बई की पाव भाजी और दिल्ली के छोले कुलचों की दुनिया पहले की तुलना में बड़ी ज़रूर है, पर अन्य स्थानीय व्यंजनों की दुनिया में छोटी हुई है। जानकारी ये भी बताती है कि मथुरा के पेंडो और आगरा के पेठे नमकीन में अब वह बात कहाँ रही, यानी कि जो चीज़ें बची भी हुई है उनकी गुणवत्ता में फ़र्क पड़ा है। फिर मौसम और ऋतुओं के अनुसार फलों खाद्यान्नों से जो व्यंजन और पकवान बना करते हैं, उन्हें बनाने की फुर्सत भी अब कितने लोगों को रह गई है। अब गृहिणियों का काम कामकाजी महिलाओं के लिए खरबूजे के बीज सुखाना, छीलना और फिर उनमें व्यंजन तैयार करना सचमुच दुसाध्य है। यानी कि यानी कि फ्रेंड्स, जो अभी हम ब्रेड खाते हैं, यानी कि जो अंग्रेजी ब्रेड जो हम ब्रेड खाते हैं, सर पहले कुछ सीमित ठिकानों पर रहती कि कुछ कुछ जगह पर ब्रेड मिलती थी लगर, लेकिन अब तो ब्रेड घर घर में पहुँच चुकी है। यानी कि सुबह के नाश्ते से लेकर शाम तक खाने तक हम ब्रेड का खान पान करते जा रहे हैं। और जो नई पीढ़ी है, अभी नए बच्चे जो आए हैं, वो ये इस ब्रेड का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करते हैं। उसमें हम एक यहाँ पे गुजरात की बात करें तो यहाँ पे दाबेली है, वड़ा पाव है, पाव भाजी है, ये सब जैसी चीज़ वस्तु है यहाँ पे, ये व्यंजन है खाने पीने के, ये सबसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं और जल्दी जल्दी ये बन जी बन भी जाते हैं और ये सब लोग खाते भी हैं। जैसे बम्बई की पाव भाजी और दिल्ली के छोले कुलचो है, वो वो दुनिया में, यानी कि दुनिया की तुलना में सबसे ज़्यादा खाए जा रहे हैं हमारे भारत देश में। और दूसरे जो व्यंजन है, व्यंजन यानी खाने की चीज़ वस्तुएँ है, वो अभी नहीं मिल रही। जैसे कि मथुरा के पेंडे और आगरा के पेठे, ये सब क्या है कि ये सब ऐसा बोल रहे हैं कि पहले जैसे उनका स्वाद नहीं, यानी कि दूसरे जो व्यंजन है, दूसरे जो मिठाइयाँ है, खाने पीने की वस्तुएँ है, अभी क्या है वो कम हो रही है। ऋतु के अनुसार भी भोजन में बदलाव आ गया है और गृहिणियों के कामकाज में महिलाओं को खरबूजे का बीज छीलना, यानी कि जो पहले ज़माने में हम खरबूजे के बीज छीलकर उसका व्यंजन बनाते थे, वो भी यहाँ पर अभी दुसाध्य हो रहा है, यानी कि अभी मिलना वो मुश्किल हो रहा है। सभी महिला अभी बाहर जाकर खाने का सोच रहे, घर पे कुछ बनाने का नहीं सोच रहे, इसलिए ये सब चीज़ वस्तुएँ आ रही है हमारे नई दुनिया में। चलिए आगे बढ़ते हैं। यानी हम पाते हैं कि एक तो और तो स्थानीय व्यंजनों में कमी आई है, दूसरी और वे देसी विदेशी व्यंजन अपनाए जा रहे हैं जिन्हें बनाने पकाने में सुविधा हो। जटिल प्रक्रिया वाली चीज़ें तो कभी कभार व्यंजन पुस्तिकाओं के आधार पर तैयार की जाती है। अब शहरी जीवन में जो भागम भाग है उसे देखते हुए स्थिति स्वाभाविक लगती है। फिर कमर तोड़ महंगाई ने भी लोगों की लोगों को कई चीज़ों से धीरे धीरे वंचित किया है। जिन व्यंजनों के बिना मेवों के स्वाद नहीं आता, उन्होंने उन्हें बनाने पकाने में पकाने के बारे में भला कौन चार बार नहीं सोचेगा। यानी कि यहाँ पे फ्रेंड्स क्या हुआ है कि अभी जो नई खाने पीने की वस्तु या वस्तुएँ आ रही है, उसमें क्या है, जो हमारी दूसरी जो वस्तु है, हमारे पुराने वस्तु है, उसमें कमी आ रही है। और दूसरे जो विदेशी व्यंजन है, यानी कि जो बाहर से आए हैं, ये सब नूडल्स है, ये मैगी है, ये सब बाहर के व्यंजन है, हमारा खाना नहीं है। जैसे ये दाबेली है, वड़ा पाव है, ये सब बाहर के व्यंजन है। हम हमारे जो व्यंजन होते थे, लड्डू होते थे, पेंडे होते थे, ये सब जो हमारे व्यंजन है अब धीरे धीरे वो कम हो रहे हैं। और जो उन्हें बनाने की सुविधा, यानी कि वो बनाना जटिल प्रक्रिया है। हम अगर घर पे पेंडे बनाएंगे तो उसमें काफ़ी प्रक्रिया लगेगी, यानी कि उसमें भी कई सारे प्रॉब्लम है। और जो व्यंजन पुस्तिका आ गई है, यानी कि जिसमें से हम खाना बना सके, वो वे भी वैसे भी बुक्स अभी आई है, लेकिन वो सब भी शहरी जो लोग, शहर में जो लोग रहते थे वो अपनी भागम भाग की क्रिया में ये सब कहाँ बनाएंगे, ये स्वाभाविक है। इसलिए महंगाई, और दूसरी बात के महंगाई भी बढ़ गई है। आप घर पे ये सब सामान बनाओगे तो आपको ये महंगा पड़ेगा, तो बाहर आपको फटाफट मिल जाएगा। और दूसरा कि अभी जो मेवा है, जो हम पहले के त्यौहार होते हैं हमारे या फिर दूसरा कुछ था तो हम मेवे बनाते थे या फिर कोई मिठाइयाँ बनाती बनाने लगते थे, वो भी धीरे धीरे अभी कम हो रहा है। खान पान की जो एक मिश्रित संस्कृति बनी है, इसके अपने सकारात्मक पक्ष भी है। गृहिणियाँ और कामकाजी महिलाओं को अब जल्दी तैयार हो जाने वाले विविध व्यंजनों की विधियाँ उपलब्ध है। नई पीढ़ी को देश विदेश के व्यंजनों को जानने का सुयोग मिला है, भले ही किन्हीं कारणों से और किन्हीं खास रूपों में, क्योंकि यह भी एक सच्चाई है कि विविध व्यंजनों उन्हें निखालिस रूप में उपलब्ध नहीं है। यानी कि खान पान की जो प्रक्रिया है, ये पूरा खाने पीने का भी बाज़ार है वो मिश्रित हो गया है, जिसमें इंडियन भी मिलता है, मैक्सिकन मिलता है, फ्रेंच मिलता है, यानी कि जो सभी हमारे खान पान की जो चाइनीज़ है, ऐसे जो वानगी है वो हम खाने को मिल रही है। इसका एक पक्ष भी है कि गृहिणियाँ है वो कामकाज करती है घर का, इसलिए कई बार उनको वो एक जगह पे नौकरी करती होगी, दूसरी जगह पर वो घर का काम करती होगी, इसलिए उनको नई पीढ़ी जो आई है वो ऐसा सोचती है कि जल्दी जल्दी बाहर से ले आए और खा लिया जाए। तो ये सब हमारे देश विदेश की संस्कृतियाँ है, वो हमारे संस्कृति में आ गई है। आज़ादी के बाद उद्योग धंधा नौकरियों तबादलों का जो एक नया विस्तार हुआ है, उसके कारण भी खान पान की चीज़ें किसी एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में पहुंची है। बड़े शहरों के मध्यम वर्गीय स्कूलों में जब दोपहर के टिफिन के वक्त बच्चों के टिफिन डिब्बे खुलते हैं तो उनसे विभिन्न प्रदेशों के व्यंजन की एक खुशबू उठती है। सो फ्रेंड्स, आज़ादी हमें मिली, उसके बाद क्या है, पूरा विस्तार हुआ है भारत का। भारत एक नया बन चुका है, यानी कि एक जब जगह से दूसरी जगह नौकरी पर जाना पड़ता है, एक राज्य में से दूसरे राज्य में जाते हैं तो क्या होता है कि इस राज्य की जो व्यंजन है, खाने की वस्तु है, दूसरे राज्य में पहुंचती है, दूसरे राज्य की इस राज्य में पहुंचती है। और अभी स्कूल में भी ऐसा हो गया, जब बच्चे साथ में जो लंच करते हैं दोपहर का, तो उस टिफ़िन में भी अलग अलग डिब्बे में डिब्बे होते हैं, तो उसमें अलग अलग खाने की वस्तुएं होते हैं। इसलिए जो आज़ादी के बाद है वो खाने पीने में विविधता में देखने को मिल रही है।
अब हम खान पान से भी एक दूसरे को जानते हैं। इसी दृष्टि से देखें तो खान पान की नई संस्कृति में हमें राष्ट्रीय एकता के लिए नए बीज भी मिल सकते हैं। बीज भली भांति तभी अंकुरित होंगे जब हम खान पान से जुड़ी हुई दूसरी चीज़ों की ओर भी ध्यान देंगे। मसलन हम उस बोली, बानी, भाषा, भूषा आदि को भी किसी न किसी रूप से, रूप में ज़्यादा जानेंगे जो किसी खान पान विशेष से जुड़ी हुई। यानी कि फ्रेंड्स, खान पान से हमें पता चल जाएगा कि ये खा, किस राज्य का है या फिर इस राज्य में क्या क्या चीज़ें खाने के मिलती है। जैसे कि हम कहेगा गुजरात है तो गुजरात में है गाठिया है, थेपला है, फाफड़ा है, ये सब मिलता है तो पता चलता है गुजराती है। तो बंगाली में अगर रसगुल्ला है, ऐसे ही सब मिठाइयाँ खाते हैं तो पता चल जाएगा कि ये बंगाली आइटम यानी बंगाल से रहने वाला है। कोई इडली डोसा खाएगा तो पता चलेगा कि ये केरल कर्नाटक का है। उसके बाद पंजाबी खाना भी मिलेगा, जैसे पनीर टिक्का है, पनीर भुर्जी है, ऐसे जो पनीर के जो आएँगे उसमें पंजाबी का स्वाद मिलेगा। तो ये सभी चीज़ वस्तु व्यंजन अभी इसमें विविधता आई है। इसी के साथ ध्यान देने की बात यह है कि स्थानीय व्यंजनों को पुनरुद्धार भी जरूरी है, जिन्हें एक एथनिक कहकर पुकारने का चलन बढ़ा है। ऐसे स्थानीय व्यंजन केवल पाँच सितारा होटल के प्रचारार्थ नहीं छोड़ दिए जाने चाहिए। पाँच सितारा होटल में भी वे कभी कभार मिलते हैं, पर घर बाजारों में गायब हो जाए तो यह दुर्भाग्य ही होगा। अच्छी तरह बनाई पकाई गई पूड़ियाँ, कचौड़ियाँ, जलेबियाँ भी अब बाजारों से गायब हो रही है। मौसमी सब्जियों से भरे हुए समोसे भी अब कहाँ मिलते हैं। उत्तर भारत में उपलब्ध व्यंजनों की भी दुर्गति हो रही है। यानी कि फ्रेंड, जो अभी हमारे जो व्यंजन है, हमारी जो खाने पीने की व्यवस्था है, उसमें हमें क्या थोड़ा सा बदलाव लाना चाहिए। हम अगर फाइव स्टार होटल में जाएँगे तो धीरे धीरे हम जो खाना खाते हैं वहाँ पे नहीं मिलता, यानी फाइव स्टार होटल में वो खाना अभी लुप्त हो जा होता जा रहा है। और हमारे घरों में भी ऐसी कई सारी चीज़ वस्तु है, जैसे जलेबियाँ है, पकौड़ी है, कचौड़ियाँ है, ये सब भी धीरे धीरे गायब हो रही है। और जो हम समोसे खाते हैं तो वो समोसे भी हमारे घर में बनते नहीं, हम बाहर से लेकर ही कभी कभार खाते हैं। यानी कि जो हमारे भारत है, उत्तर भारत भारत में भी क्या हुई है, व्यंजनों की, ये खाने पीने की दुर्गति हो रही है। अचरज नहीं है कि पहले उत्तर भारत में जो चीज़ें गली मोहल्ले की दुकानों में आम हुआ करती थी, उन्हें अब खास दुकानों में तलाशा जाता है। यह भी एक कड़वा सच है कि कई स्थानीय व्यंजनों को हमने तथाकथित आधुनिकता के चलते छोड़ दिया है और पश्चिम की नकल में बहुत ऐसी चीज़ें अपना ली है जो स्वाद, स्वास्थ्य और सरलता के मामले में बहुत अनुकूल नहीं है। यानी कि अचरज तो यह है कि उत्तर भारत में जो व्यंजन बनते थे खाने के पीने के जो चीज़ वस्तु में गली मोहल्ले में मिलती थी, वो अभी नहीं मिल रही है। कहीं कहीं खास दुकानों में जा रहे, खास दुकानें यानी कि जो होटल होती है five star, three star, four star hotel की यहाँ पे बात की गई है। और अभी हम पश्चिमीकरण में जा रहे हैं, यानी कि जो दूसरे देशों का हम क्या कर रहे हैं, अनुकरण कर रहे हैं कि दूसरे देशों में जो खान पान है, जैसे कि एक बात है कि दूसरे जे ये चाइनीज़ है, हम खाते हैं जो नूडल्स है या फिर मंचूरियन है, ये कहाँ है, बाहर की चीज़ वस्तु है, लेकिन यहाँ पे हम खाते हैं तो उससे कारण क्या होता है, हमारा स्वाद, स्वास्थ्य इस सब में भी अनुकूल नहीं होता।
हो यह भी रहा है कि खान पान की मिश्रित संस्कृति में हम कई बार चीज़ों को असली और अलग स्वाद नहीं ले पा रहे। अक्सर प्रतिभोजों और पार्टियों में एक साथ ढेरों चीज़ें रख दी जाती है और उनका स्वाद गड़बड़ होता रहता है। खान पान की मिश्रित या विविध संस्कृति हमें कुछ चीज़ें चुनने का अवसर देती है। हम उसका लाभ प्रायः नहीं उठा रहे हैं। हम अक्सर एक ही प्लेट में कई तरह के और कई बार बिल्कुल विपरीत प्रकृति वाले व्यंजन परोस लेना चाहते हैं। इसलिए खान पान की जो मिश्रित विविध संस्कृति बनी है और लग यही रहा है कि यह और अधिक विकसित होने वाली है, उसे तरह तरह से जांचते रहना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, अभी क्या हो रहा है, खान पान में मिश्रण आ गया है। देखिए, अभी हम कुछ कोई शादी में जा रहे हैं या पार्टी में जा रहे हैं तो कितनी सारी डिशेस आपको वहाँ पे मिलेगी। सबसे आप पहले सूप से स्टार्ट करेंगे तो हमारे देश की जो संस्कृति थी उसमें सूप कुछ होता नहीं था, सर डायरेक्ट हम खाते थे, लेकिन पहले अभी सूप होता है। उसके बाद इतनी सारी चीज़ वस्तु होती है, उसमें बंगाली होती है, चाट होती है, पूरी होती है, यानी कि गुजराती जो आइटम मिलती है आपको, पंजाबी, बंगाली, राजस्थानी, ये सभी जो खाने पीने की चीज़ है एक ही टेबल पर आपको मिलती है। इसलिए आप आ, उसमें क्या खाएंगे और क्या नहीं खाएंगे, एक प्लेट में अलग-अलग जो आइटम मिठाइयों है वो आपको देखने को मिलेगी। इसलिए क्या हुई है, हमारी जो खाने पीने की संस्कृति है उसमें मिश्रण हुआ है। तो ये संस्कृति जो मिश्रित संस्कृति है उसके बारे में हमें सोचना भी जरूरी है, लेकिन ये संस्कृति आगे तक बढ़ती जाएगी वो भी एक समस्या बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, ये चैप्टर है प्रयाग शुक्ल ने लिखा हुआ है। प्रश्न अभ्यास देखते हैं निबंध से कि खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है, अपने घर में उदाहरण देकर उसकी व्याख्या करें। तो खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक यह कहना चाहते हैं कि यहाँ पर जो हम खाने की जो हमारी चीज़ वस्तु है, हमारी जो पुराने खान पान का व्यंजन है, यहाँ पर उस वो मिक्स होता जा रहा है। हमारे घर में भी ऐसा ही हो रहा है कि हम जो आ, बाहर के खाना है, जैसे कि ये मैगी है जो पाँच मिनट में बन जाती है, जो नूडल्स है, ये सब हम हमारे घर में भी खाते हैं। खान पान के बदलाव में कौन से फ़ायदे हैं, फिर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित क्यों है? तो खान पान के बदलाव में फ़ायदे भी है क्योंकि बाहर के राज्य की चीज़ें हमें खाने को मिलती है, लेकिन क्या होता है कि पार्टी और शादियों में ये चीज़ें सब मिश्रित हो जाती है, ये भी एक समस्या है। खान पान के मामले में स्थानीयता का अर्थ क्या है? स्थानीयता यानी हमारे जो स्थानीय जो खाने पीने की चीज़ें हैं वह निबंध से घर में बातचीत करके पता कीजिए कि आपके घर में क्या चीज़ें पकती है और क्या चीज़ें बनी बनाई बाजार से आती है। इनमें से बाजार में बाजार से आने वाली कौन सी चीज़ें आपके माँ पिताजी के बचपन के घर में बनती थी। यानी कि फ्रेंड्स, ये आपको आपको आंसर देना है आपके मम्मी पापा या फिर घर में पूछकर। यहाँ खाने पकाने और स्वाद के संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं, उन्हें ध्यान से देखिए और इनका वर्गीकरण कीजिए। जैसे यहाँ पे फ्रेंड्स एक कोष्टक दिया गया है, उसमें भोजन कैसे पकाया और स्वाद, तो उसमें उबालना, उबालना यानी कि क्या हुआ, ये उबालना यानी कि स्वाद का हुआ, कैसे पकाया हुआ। उसके बाद तलना, भुनना, सेकना, उसके बाद दाल, भात, रोटी, पापड़, ये सब क्या हुआ? भोजन हुआ। आलू, बैंगन, ये सब भी भोजन हुआ। खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन, कसेला, ये स्वाद हुए। छौंक, चावल, कढ़ी, इन शब्दों में क्या अंतर है समझाइए। इन्हें बनाने के तरीके विभिन्न प्रांतों में अलग अलग है। पता करें कि आपके प्रांत में इन्हें कैसे बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अलग अलग जो चीज़ होते हैं, कढ़ी है, चावल है और छौंक है। तो चावल यानी कि जो हम चावल से बनाते हैं, कढ़ी है वो कई प्रकार की कढ़ियाँ बनती है, उसमें रजवाड़ी कढ़ी है, कोई सादी कढ़ी, ये सब कढ़ी बनती है। पिछली शताब्दी में खान पान की बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचे तो इस प्रकार होगा। जैसे सन साठ का शतक छोले भटूरे, सन सत्तर का शतक इडली डोसा, सन अस्सी का शतक तिब्बती चीनी भोजन और सन नब्बे का भोजन पिज्जा पाव भाजी। इसी प्रकार आप कुछ कपड़ों का या पोशाक के बदलते तस्कर का खाका खींचिए। यानी कि फ्रेंड्स जो सोलहवीं शताब्दी थी यानी साठ का दशक था 1960, उसमें क्या मिलता था? छोले भटूरे मिलते थे। सत्तर में इडली डोसा मिलता था, अस्सी में चीनी भोजन मिलता था, अभी नब्बे में पाव भाजी आ गई है। तो ये सब है। तो उसमें देखिए कि पहले हम साठ के ज़माने में क्या थे, वो धोती कुर्ता पहनते थे, उसके बाद धीरे धीरे हम शर्ट पहन पहनने लगे और फिर से फिर से जीन्स आ गए। तो ये सब क्या हुआ, ये सब आगे बढ़ता जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए कि आपके घर में कोई मेहमान आ रहे हैं जो आपके प्रांत का पारंपरिक भोजन करना चाहते हैं, उन्हें खिलाने के लिए घर के लोग की मदद में एक व्यंजन सूची बनाए। तो फ्रेंड्स ये आपको करना है, आप ट्राई कीजिएगा, आपके घर में कोई मेहमान आए तो। चलिए आगे, अनुमान और कल्पना। फास्ट फूड यानी तुरंत भोजन में नफे नुकसान पर कक्षा पर विवाद करें, यानी फास्ट फूड खाने से हमें कौन कौन सी नुकसान होते हैं, कौन कौन से नफे होते हैं, उसके बारे में। हर शहर कस्बे में कुछ ऐसी जगह होती है जो अपने किसी खास व्यंजन के लिए जानी जाती है। आप अपने शहर कस्बे का नक्शा बनाकर उसमें ऐसी जगह बनाए। जैसे फ्रेंड्स हम गुजरात में है तो गुजरात में जो हमारे जामनगर सिटी है उसमें हम क्या सबसे फेमस है, तो उसमें फेमस है हमारे घुघरा। जो यहाँ पे घुघरा एक आइटम है वो मिलती है खाने की, तो नक्शा बनाए उसमें लिखिए। उसके बाद खान पान के मामले में शुद्धता का मसला काफ़ी पुराना है। आपने अपने अनुभव में इस तरह की मिलावट को देखा है। किसी फिल्म या अखबारी खबर में हवाले खान पान में होने वाली मिलावट के नुकसान की चर्चा कीजिए। यानी कि फ्रेंड्स खान पान को हम बाहर से लेते हैं तो उसमें मिलावट होती है, आज से नहीं कई सालों से चला आता है और हमने ये कभी कई बार सुना है। हम जो मिठाई बाहर से लेते हैं उसमें थोड़ी सी मिलावट तो होती है। उसके बाद भाषा की बात, खान पान शब्द खान और पान दो शब्द को जोड़कर बना है। खान पान शब्द में और छिपा है। जिन शब्दों के योग में और अथवा या के इसे योजक शब्द छिपे उसे द्वंद्व समास कहते हैं। नीचे द्वंद्व समास के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनका वाक्य में प्रयोग कीजिए और अर्थ समझिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर समास की बात की है, समास के अलग अलग प्रकार है, उसमें है एक द्वंद्व समास। तो यहाँ पे जो उसमें और अथवा या छिपा है उसे द्वंद्व समास कहते हैं। यहाँ पे देखिए सीना और परोना, भला और बुरा, चलना और फिरना, लंबा और चौड़ा, कहा और सुनी, घास या पूस ऐसे भी आप कह सकते हैं। कई बार एक शब्द सुनने या पढ़ने पर कोई और शब्द याद आ जाता है। आइए शब्दों की ऐसी कड़ी बनाइए, नीचे शुरुआत की गई है उसे आप आगे बढ़ाइए। कक्षा में मौखिक सामूहिक गतिविधि के रूप में भी ऐसे दिया जा सकता है, जैसे इडली, दक्षिण केरल, ओणम त्योहार, छुट्टी, आराम। चले कुछ करने को उन विज्ञापनों को इकट्ठा कीजिए जो हाल ही में ठंडे पेय पदार्थों से जुड़े हैं। इनमें स्वास्थ्य और सफाई के लिए ब्यूरो को छांट कर देखें कि हकीकत में क्या है। तो फ्रेंड्स, हम जो ठंडे पदार्थ जैसे पेप्सी है, थम्सअप है, कोका कोला है, उनकी आपको जो बोतल है वो वो आपको लेनी है। उसमें लिखा होगा कि ये उसमें स्वास्थ्य की कैसे हानिकारक है और क्या उसमें उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है, ये सब आपको उसमें देखकर एक नोटबुक में लिखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। वीडियो को देखते रहिएगा। धन्यवाद।